Tahir Gora के शो बिला तकल्लुफ़ में मैं हलीमा सादिया आपको खुश आमदीद कहती हूँ। आज हमारी बातचीत होगी कई इंटरनेशनल इश्यूज़ पर, जिनमें सबसे सर फहरिस्त है अमरीकी सदर जो बाइडन और चीनी सदर शी की मुलाकात, जो इसी हफ्ते सैन फ्रांसिस्को में होने जा रही है। इसके साथ साथ बातचीत होगी हाल ही में रूसी सदर व्लादिमीर Putin की नॉर्थ कोरिया के सदर किम योंग से मुलाकात की। फिर रूसी सदर ने किस मकाम पर भारत और के प्राइम मिनिस्टर Modi की तारीफ भी की। इसके अलावा हम मुख्तसरन जायज़ा लेंगे इस्लामिक कॉन्फ्रेंस की मीटिंग का कि इसमें इसराइल हमास जंग का कोई हल क्यों नहीं ढूंढा जा सका। आखिर में हम बातचीत करेंगे Pakistan की सियासी सूरत हाल के साथ साथ कि क्या वाकई Pakistan ने Ukraine को असलहा फराहम किया था। तो चलिए बातचीत करते हैं tahirgora साहब के साथ। tahirgora, इसी हफ्ते अमरीकी सदर जो बाइडन और शी की मुलाकात सैन फ्रांसिस्को में होने जा रही है। चीनी सदर she Asia Pacific economic cooperation के इजलास में जा रहे हैं। आपको क्या लगता है कि दुनिया की ये दो बड़ी ताकतें अपने इख्तलाफात ख़त्म कर पाएंगी?
जी, जो आपका बुनियादी सवाल है कि क्या दुनिया की ये दो बड़ी ताकतें, जो कि बिलाशुबा यही इस वक्त दुनिया की दो बड़ी ताकतें हैं, अपने इख्तलाफात ख़त्म कर पाएंगे, तो मुझे नहीं लगता कि इस इजलास में, इस इजलास के बाद जो नताइज सामने आएंगे ये अपने इख्तलाफात को कम कर पाएंगे, क्योंकि इख्तलाफात दोनों बड़ी ताकतों के काफ़ी बढ़ चुके हैं और दोनों बड़ी ताकतें जो हैं अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू से हिलने को तैयार नहीं। चाइना का अपना निज़ाम है, अपना निज़ाम हुकूमत है जो कैपिटलिज़म और कम्युनिज़म का मिक्सचर सा है। अमेरिका का सॉर्ट ऑफ कैपिटलिज़म है, डेमोक्रेसी है। फिर सिर्फ इतनी ही बात नहीं कि ये capitalism versus hotch podge communism plus capitalism का कोई झगड़ा है। इसमें जो अमेरिका की सुप्रीमेसी है दुनिया में वो चैलेंज हो रही है और चाइना जो है वो कुछ ऐसे हथकंडे इस्तेमाल कर रहा है, ज़ाहिर अज़री नज़र आ रहा है, जो जैसे ट्रेड की दुनिया में ट्रेड के जो इंटरनेशनल रूल्स हैं उनको फॉलो नहीं करता। इसी तरह जो जो इंटरनेशनल ट्रेड मार्क्स हैं उनकी थेफ्ट का मसला है।
फिर टेक्नोलॉजी की चोरी का मसला है, अमेरिका के और यूरोप के यही इल्ज़ाम हैं। तो आ, ये बहुत मुश्किल है इन दोनों बड़ी ताकतों के इख्तलाफात कम हों। जब हम अमेरिका की बात करते हैं तो अमेरिका अमेरिका नहीं है, उसके साथ पूरी यूरोपियन यूनियन है, पूरी वेस्टर्न वर्ल्ड है और वो उन्नीस बीस के फ़र्क के साथ एक ही पेज पे है और उनका एक ही सोचने का अंदाज़ है। चीन के साथ दर हकीकत शायद कोई नहीं है, मतलब रूस अपनी मजबूरियों की वजह से अब थोड़ा बहुत इनके साथ उठता बैठता है, लेकिन रूस का एक अपना ही तरीक़ाकार है, वो उस पर शायद हम आगे चल के बातचीत करेंगे। लेकिन चीन और अमेरिका या चीन और वेस्टर्न वर्ल्ड के बीच जो दूरियां बन चुकी हैं वो कुछ कम तो हो सकती हैं, ख़त्म नहीं हो सकती। बल्कि बाज़ मुबस्सिरीन ये कहते हैं कि वो शायद कम भी नहीं हो सकती, ख़तरा ये है कि वो वो कहीं और ना बढ़े, हाँ क्लैश
क्लैशेस ना हो जाए, क्योंकि पावर का बेसिक जो झगड़ा है वो।
जी पावर का भी है, फिर वो ज़ाहिर है इसमें तरीक़ाकार का फ़र्क है और चीन काफ़ी ओवर एम्बिशियस है और अमेरिका अपनी जो हा, हाकमियत है, जो दुनिया में जो बढ़तरी है वेस्टर्न वर्ल्ड के साथ मिल के वो कायम रखना चाहता है। तो दोनों अपने अपने तरीक़ाकार पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत मुख्तलिफ हैं, लेकिन इन दोनों बड़ी ताकतों को ये एहसास भी है कि अगर हमारे तल्लुकात आपस में बहुत ख़राब हो गए तो हम दोनों के लिए अच्छा नहीं है और दुनिया के लिए भी अच्छा नहीं है, इंटरकनेक्टेड है।
हर चीज़ इंटरकनेक्टेड है।
तो इसलिए ये भी एक चैलेंज है दरपेश इन दोनों को। अब ये एक पज़ल है कि क्या चीन जो अमेरिका चीन पे इल्ज़ामात लगाता है, चीन उनका कोई तदारक करता है या नहीं करता। इसी तरह चीन का जो अमेरिका पे दबाव है कि भाई हमें आपने इतना करीब किया फिर आप दूर कर रहे हैं, हम पहले वाली पोजीशन में वापस आ जाएं, क्या अमेरिका के लिए मगरबी इत्तेहादियों के लिए मुमकिन है? ये दोनों बातें मुझे मुमकिन नज़र नहीं आती। तो इसलिए आपका ये बुनियादी सवाल कि क्या ये दोनों बड़ी ताकतें जो इकनॉमिक प्लेटफॉर्म पर भी वन एंड टू हैं, क्या अपने इख्तलाफात ख़त्म कर पाएंगी? मुझे नहीं नज़र आता कि इख्तलाफात करम ख़त्म कर पाएंगी। ख़ास तौर पर ये इख्तलाफात रिसेंटली तो बहुत बड़े हैं। जब ये जब चाइना का एक जसूसी गुब्बारा अमेरिका गया तो अमेरिका ने उस गुब्बारे को नीचे मार गिराया। तो उसके बाद अमेरिका के स्टेट सेक्रेटरी जो हैं एंथोनी ब्लिंकन, उन्होंने भी अपना चीन का दौरा मनसूख किया। उसके बाद अगरचे इनकी मुलाकातें हुई हैं। सदर बाइडन की एक मुलाकात उसके बाद ग़ालिबन अगर मुलाकात नहीं तो कम से कम फ़ोन पे ज़रूर बातचीत हुई है और अभी रिसेंटली भी फ़ोन पे कोई इनकी बातचीत हुई है। लेकिन ये मुलाकात जो सैन फ्रांसिस्को में एशिया पैसिफिक कोऑपरेशन ओपैक में जो होने जा रही है ये बड़ी इम्पॉर्टेंट है, दुनिया की निगाहें इस पर लगी हुई हैं क्योंकि इसमें और बहुत सारे फैक्टर हैं। रूस यूक्रेन की जंग है, इसराइल हमास की जंग है। अगरचे इस मसला पर चीन का मौक़िफ़ कोई बड़ा रेडिकल नहीं है, अमेरिका को उन्होंने दोनों जंगों के हवाले से एडवाइस की है कि भाई आप इसको सीज़ फायर दोनों जंगों में करवाने की कोशिश करें, लेकिन ऐसा नहीं है कि चीन ने रूस की तरह कहा हो कि नहीं मैं तो इस तरफ खड़ा हूँ आप इस तरफ हैं, ऐसी बात भी नहीं है। मगर इख्तलाफात भी हैं, इकोनॉमिक लेवल पे हैं, टेक्नोलॉजी के लेवल पे हैं, साइबर लेवल पे हैं, पॉलिसियों के लेवल पे हैं, वो इख्तलाफात रहेंगे। अब दुनिया देखेगी, हम भी देखेंगे कि आइंदा दो तीन दिन में क्या रिजल्ट्स आते हैं सदर शी और सदर जो बाइडन की मुलाकात।
चलिए, अब फिर अगर ये दोनों ताकतें एक दूसरे से दूर रहेंगी तो क्या ये निज़ाम दुनिया चला सकेगी, क्योंकि ये दोनों ही बहुत माइटी हैं इस वक्त और बहुत बड़ा क्वेश्चन है।
जी, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, बिलाशुबा ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। अभी जैसा मैंने पीछे जिक्र किया कि सदर के रूस के सदर गए हुए थे कुछ अरसा पहले चीन, तो वहाँ पे उनकी इम्पोर्टेंट बातें हुई हैं। तो रूस बिल्कुल काबिल कबूल नहीं है आज की दुनिया में चीन को और सॉरी इनको अमेरिका और इत्तेहादियों को, तो रूस का चीन जाना उन्हें नहीं भाया। तो अब ये दुनिया का एक इस वक्त का ऑर्डर है हमारे इस प्लानट का, उसका सियासी, इक्तसादी, इकोनॉमिक एक ऑर्डर है जो आलमोस्ट आज के दिन भी जब हम मैं और आप बात कर रहे हैं, आज के दिन भी वो काफ़ी हद तक कंट्रोल्ड बाय वेस्टर्न वर्ल्ड है। चाहे इकोनॉमिक रूल्स हों, ट्रेड के रूल्स हों, पॉलिसियों के रूल्स हों, वो वेस्टर्न वर्ल्ड उनको चला रहे हैं।
तो, तो क्या आपको लगता नहीं कि इस मकाम पे ये चैलेंज ही ये है दरअसल, क्योंकि इस वक्त ये बहुत बड़ा चैलेंज है कि न्यू वर्ल्ड ऑर्डर होना, ये भी तो कुछ बातें चलती हैं।
जी जी न्यू वर्ल्ड ऑर्डर असल में सोवियत यूनियन के ख़त्म हो जाने के बाद यही था जो अ, अमेरिका का था, रेगन, सदर रेगन और उसके बाद आने वाले प्रेसिडेंट्स का यही था कि भाई अब न्यू वर्ल्ड ऑर्डर यही है, हमारे वाला ही न्यू वर्ल्ड ऑर्डर, क्योंकि सोवियत यूनियन तो ख़त्म हो गया था। सोवियत यूनियन तक शदीद सर्द जंग रही, उससे पहले सेकंड वर्ल्ड वॉर थी। सोवियत यूनियन जब तक था तो इनके साथ शदीद सर्द जंग थी। तो उसके ख़त्म होने के बाद न्यू वर्ल्ड ऑर्डर यही हुआ कि जो वेस्टर्न वर्ल्ड का निज़ाम है उसके तहत ही दुनिया चलेगी। अच्छा, अब इस वेस्टर्न वर्ल्ड के निज़ाम में है क्या? डेमोक्रेसी, कैपिटलिज्म। ना मेरी ज़ाती राय में टोटल सुची डेमोक्रेसी है, ना सुची कैपिटलिज्म है, लेकिन फिर भी रिलेटिवली डेमोक्रेसी भी है वेस्टर्न वर्ल्ड में और कैपिटलिज्म भी है। अब जो जैसे मिडल ईस्ट के कंट्रीज़ हैं, रिच वाले जो कंट्रीज़ हैं, वो डेमोक्रेसी में तो नहीं आए, मगर कैपिटलिज्म में वेस्टर्न वर्ल्ड के न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के मुताबिक चले। जापान दूसरी जंग अज़ीम में इनके ख़िलाफ़ था, अब मगर दूसरी जंग अज़ीम के बाद जो new world order sort of बना, फिर सर्द जंग के बाद जो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर बना, उसमें जापान फिट होता है। चीन भी कुछ कुछ फिट होने लगा था, फिर इवन रूस भी थोड़ा थोड़ा फिट होने लगा था। तो दुनिया मतलब आप कह लीजिए सोवियत यूनियन के टूटने के बाद नाइनटीन नाइन्टीज़ के बाद चीन भी काफ़ी गुड बुक्स में था। तो चीन, रूस, यही बड़ी दुनिया की ताकतें थी, ये भी इनके साथ साथ आ गए ऑन बोर्ड, एक तरह से पार्शली हो गए वेस्टर्न वर्ल्ड के। अब चीन भी बाहर कुछ खुद निकला, कुछ इन्होंने निकाला, रूस भी कुछ खुद निकला, कुछ इन्होंने निकाला। तो अब ख़ास तौर पर चीन चूँकि इकोनॉमिक माइट है और अमेरिका भी इकोनॉमिक माइट है, इन दोनों के इख्तलाफात बढ़ गए हैं। इस दौरान इंडिया इमर्ज हुआ है, लेकिन इंडिया अभी इतनी बड़ी पावर नहीं बना इकोनॉमिकली भी, और इंटरनेशनल स्टेज पे इंडिया का अच्छा असर रसूख है। सिविलाइजेशन में तो इंडिया बहुत आगे है, मगर इकोनॉमिक और पॉलिटिकल इतनी बड़ी अभी पावर नहीं है कि वो चीन को सब्सिट्यूट कर सके। अच्छा, वो अगर जब सब्सिट्यूट कर भी देगा आने वाले दिनों में, तो चीन तो फिर चीन ही रहेगा ना, ऐसा तो नहीं है कि चीन ख़त्म हो जाएगा, चीन की इकोनॉमिक माइट भी रहेगी। अब चीन का प्रॉब्लम यह है कि चीन ये देख रहा है कि मेरी ये जो इकोनॉमिक पावर है वो ज़रा नीचे जा रही है, और वो ये चाहता है कि वेस्टर्न वर्ल्ड मुझे उसी तरह कबूल करे जिस तरह नाइन्टीज़, अर्ली नाइन्टीज़ से उन्होंने अभी को पाँच साल पहले तक कबूल किया हुआ था। चीन ये चाहता है कि चीन की तमाम प्रोडक्ट्स जो है ना वो दुनिया में उसी तरह छाई रहे। अब वो नहीं रही। अब जैसे आईफोन इंडिया में बनना शुरू हो गया, चेंज हो रहा है ना, शिफ्ट हो रहा है। लेकिन जैसा मैंने कहा, आपका ये बुनियादी सवाल कि क्या ये दोनों बड़ी ताकतें एक दूसरे से दूर रहकर निज़ाम हस्ती, मैं ये कहूँगा निज़ाम ज़मीन चला चला सकेंगे, तो बड़ा चैलेंज है। इसलिए कि चीन अफ्रीका में भी फंडिंग कर रहा है, प्रोजेक्ट भी लग रहे हैं, और मिडल ईस्ट में भी उसकी यारियाँ दोस्तियाँ हैं, ईरान के साथ भी काम कर रहा है, इधर जनूबी अमेरिका में भी वो काम कर रहा है। तो चीन का असर रसूख है, चूँकि चीन के पास पैसा है, वो अपने हिसाब से अपने अंदाज से पैसा खर्च करता है। लेकिन वो टेक्नोलॉजी में भी चीन, कोई शक वाली बात नहीं, मगरबी दुनिया के बाद टेक्नोलॉजी में चीन ही सबसे आगे है।
लेकिन टेक्नोलॉजी में भी बहुत हाई हाई टेक, क्योंकि ये दुनिया शायद टेक्नोलॉजी की ज़्यादा।
एक ज़माने में रूस हुआ करता था, रूस नहीं है। तो रूस के पास एक ही एज है कि वो एक बहुत बड़ा एरिया है, एनर्जीज़ के रिसोर्सेज हैं। चीन के पास एनर्जीज़ के रिसोर्सेज नहीं है, लेकिन चीन के पास पैसा है, अभी तक तो है।
और वो पैसा अब थोड़ा सा उसकी परसेंटेज गिर रही है ग्रोथ की। चीन का ये चैलेंज है। और उसको, चीन को लग रहा है कि मगरबी दुनिया उसको कॉर्नर कर रही है कि जो ग्रोथ उसकी गिर रही है वो कहीं और ना गिर जाए, जो कैसा होता नज़र आ रहा है। तो ये ये दोनों जो हैं एक दूसरे के साथ इनके काफ़ी मसाइल हैं। और फिर चीन का सबसे बड़ा मसला ये है कि भाई आप ताइवान, अच्छा मज़े की बात यह है कि ताइवान जो है वो आ, मतलब चीन से अलग हुआ हुआ एक छोटा सा सेल्फ डिक्लेयर्ड देश है। सेल्फ डिक्लेयर्ड मैं इसलिए कह रहा हूँ कि उसको अमेरिका हथियार तो देता है, मगर अमेरिका ने आज तक उसको इंडिपेंडेंट कंट्री माना ही नहीं, और उसकी बुनियाद पर अमेरिका और चीन में इख्तलाफात बढ़ते चले जा रहे हैं। यानी जिस देश को अमेरिका इंडिपेंडेंट देश ही नहीं मानता, तो चीन अमेरिका से कह रहा है कि भाई आप ताइवान के मामले में इंटरफेरेंस ना करें, आप ताइवान को असला ना दें। अमेरिका ताइवान को अलग देश नहीं मानता, मगर उसको असला दे रहा है, मुसलसल दे रहा है। ताइवान अपने आप को मतलब उसने सेल्फ इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दिया हुआ है। कई देशों ने उसकी इंडिपेंडेंसी को माना भी हुआ है, मगर चीन नहीं मानता। हत्ता कि अमेरिका ने भी नहीं माना, मगर अमेरिका खुल्लम खुल्ला उसकी मदद कर रहा है। अब वो अमेरिका का इत्तेहादी है और बिल्कुल चीन का ही एक तरह से हिस्सा होता था और चीन के सर पर ही बैठा हुआ है, तो चीन को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं। ये भी एक बहुत बड़ा तनाज़ा है दोनों देशों के बीच में। तो ये एक ऐसा गंभीर मसला है कि चीन भी नहीं चाहता कि ये किसी किस्म की थर्ड वर्ल्ड वॉर बड़े लेवल की हो, अमेरिका भी नहीं चाहता, मगरबी दुनिया भी नहीं चाहती, और शायद दुनिया को कोई मुल्क भी नहीं चाहता। लेकिन ये है कि इस दुनिया को भी चलाना है और अपने अपने जो अपनी अपनी पोजीशनिंग है उसको भी दोनों बरकरार रखना चाहते हैं। तो इस बात का भी दारोमदार काफ़ी इस समिट, इस ओपेक पे है जो इसी हफ्ते होने जा रहा है कि क्या ये कूल डाउन होती हैं, क्या ये दोनों ताकतें इस दुनिया को चलाने के लिए एग्री करती हैं या इसी तरह क्लैश करेंगे एक दूसरे से जिस तरह वो इस वक्त कर रही हैं।
चलिए, रूस के सदर व्लादिमीर Putin ने पिछले दिनों चीन का दौरा किया। अब वो North America, North Korea sorry अब वो नॉर्थ कोरिया, ईरान और सीरिया जैसे मुल्कों के लीडरों से मुलाकातें कर रहे हैं। सदर Putin और रूस का फ्यूचर आप कैसे देखते हैं?
देखिए, आपने जो अभी बात की कि वो नॉर्थ कोरिया, ईरान और सीरिया जैसे मुल्कों के लीडरों से मुलाकात कर रहे हैं, इससे रूस के फ्यूचर का पता चलता है कि ठीक है वो चीन का दौरा करने में तो कामयाब हो गए थे, मगर रूस के सदर व्लादिमीर Putin भारत जी ट्वेंटी की लीडर समिट में नहीं पहुंच सके, क्योंकि उनको वेस्टर्न वर्ल्ड ने इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट से वारंट जारी किए हुए हैं। पता नहीं उस पर अमल हो पाता है या नहीं हो पाता, मगर एक थ्रेट है। दूसरा, वो फेस नहीं कर पा कर सकेंगे और वेस्टर्न वर्ल्ड भी उनसे नहीं मिलना चाहती, यानी वो आइसोलेट हो चुके हुए हैं काफ़ी हद तक। उनका ज़्यादा से ज़्यादा अगर किसी बड़ी दुनिया से राब्ता रह गया है तो वो चीन से ही रह गया है, वरना बाकी ये छोटे छोटे ये जो नॉर्थ कोरिया, ईरान और सीरिया जैसी रोग स्टेट्स हैं, जो प्रॉब्लमेटिक स्टेट्स हैं, जो वर्ल्ड ग्लोबल पेराया किस्म की स्टेट्स हैं, वो इनसे मिल रहे हैं। ये इनका फ्यूचर बदकिस्मती से रह गया है। मुझे बड़ा दुख होता है, आपने रूस और व्लादिमीर Putin के फ्यूचर की बात की, हम रूस के कुछ इलाकों में रहे में भी हैं, आना जाना भी। रूस की बहुत बड़ी सिविलाइजेशन है। बहुत सारे मुल्क जो रूस से शदीद नफ़रत करते हैं सियासी बुनियादों पर अलग हुए, जैसे यूक्रेन है, अब जंग हो रही है, पोलैंड है, हंगरी है, ये साबका सोवियत यूनियन में शामिल थे कहीं ना कहीं, लिथुआनिया है, लेटविया है, लिथुआनिया है, एस्टोनिया है, जो यूरोपियन यूनियन में जा चुके हैं। आप उन मुल्कों में जाएं तो रूसी ज़ुबान ही बोली जाती है, यानी ठीक है ना, क्योंकि रूस का इतना बड़ा, दुनिया का सबसे बड़ा देश है अपने रकबे के एतबार से, यानी कनाडा अमेरिका दोनों को मिला दें तो रूस फिर भी थोड़ा सा बड़ा है इन दोनों से।
इंफ्रास्ट्रक्चर इतना स्ट्रॉन्ग है उनका, लेगेसी बहुत,
इतना बड़ा देश है, इतने वसाइल हैं और इनकी civilization Slavic sort of civilization, वो बाल्टिक रियासतों से लेके बाल्कान की रियासतों तक, मतलब इसलिए नहीं कि कोई इन्होंने सिर्फ उनको किया हुआ है, आ, कोई कॉलोनाइज सॉर्ट ऑफ कम्युनिज्म के ज़माने में किया था, इनकी एक्चुअल नेचुरल सिविलाइजेशन है।
और वैसे भी उनके बहुत अरसा तक आइडियोलॉजिकल कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा चलता रहा, क्योंकि उन सब की सोच उसी तरह चलती रही।
चलती। देखिए, मतलब जैसे ये बाल्टिक रियासतें हैं, अब ये ठीक है यूरोप का हिस्सा है, अब रूस भी तो यूरोप का हिस्सा है, उसको यूरो एशिया कह देते हैं, कुछ एशिया में है, कुछ उसमें है, लेकिन रूस का जो कल्चर है वो तो प्योर यूरोपियन कल्चर है।
यूरोप में।
जो उनके लाइफ स्टाइल्स हैं, जो उनका तरीक़ाकार है, जो लोगों के लुक्स हैं, जो लोगों की अपीयरेंस है, वो सब के सब यूरोपियन है। तो रूस यूरोपियन होने के बावजूद, कॉकेशियन चले दूसरे लफ्ज़ों में, होने के बावजूद आइसोलेट हो चुका हुआ है। अब इसकी ये किस्मत आ चुकी है कि वो नॉर्थ कोरिया के जो बहुत ही आइसोलेटेड लीडर, दुनिया का सबसे आइसोलेटेड लीडर अगर कोई दुनिया में है तो वो नॉर्थ कोरिया का किम जोंग है, जो मतलब जहाज़ में सफ़र करने से डरता है, जो बख्तरबंद ट्रेन में ही सिर्फ सफ़र करता है और वो दुनिया के बहुत ममालिक में जाता भी नहीं है।
मैं यही कहने लगी थी कि शायद रूस की ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि वो बहुत ही ऑर्थोडॉक्स स्टाइल में रहे हैं और वो रहना भी चाहते हैं। यानी उनको
मैं नहीं समझता कि रूस रूस की या रूसियों की ये प्रॉब्लम है। ये बदकिस्मती से उनको व्लादिमीर Putin हालांकि मॉडर्न आदमी है, समझदार आदमी है, मगर वो उसने इस तरह की माफिया स्टाइल की पॉलिटिक्स की है अप, अपने देश में कि वो खुद भी आइसोलेट हो गया और अपनी अपने देश को भी आइसोलेट कर दिया। और रूसी डिजर्व नहीं करते जो कुछ व्लादिमीर Putin की पॉलिसियां हैं वहाँ पे, ये मुझे कहना होगा। ठीक है, व्लादिमीर Putin अपने एक स्ट्रॉन्ग आयरन मैन के तौर पर भी उन्होंने अपना इमेज धाक बिठाई हुई है, लेकिन इनफैक्ट अब रूसी महसूस करते हैं कि भाई हम ये तो फ्यूचर हमारा नहीं होना चाहिए कि हम दुनिया में इतने आइसोलेट हो सके। आपको याद होगा हम अभी शारजा में थे तो रूसी पब्लिशर्स किए गए, तो वो जो लड़कियां थी रूसी उन, उनको हमने ऐसे ही कहा कि हम कैनेडियन फेस्टिवल करते हैं लिटरेरी फेस्ट, तो आप कभी आइए, तो उन्होंने जैसे बड़े ही दुख से कहा कि भाई हमें तो अब दुनिया में कहीं कबूल नहीं किया जाता, हमें तो कोई दुनिया में एंटर नहीं होने देता।
यानी वो हैरान, बल्कि उनका बहुत हैरान।
हाँ, मतलब बड़ी दुखी सी मुझे वो वो लड़कियां नजर आई। मुझे फील हुआ कि they are very sad कि हम दुनिया में इतनी आइसोलेट हो चुके हैं कि हम कनाडा भी नहीं जा सकते। ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि वो वाकई ही एक आइसोलेशन। तो देखिए, जब ये सोवियत यूनियन टूटा था तो बोरिस येल्त्सिन आए, फिर व्लादिमीर Putin आए। Putin साहब भी वेस्टर्न वर्ल्ड के साथ घी शक्कर होने की कोशिश करते रहे, कुछ होते थे कुछ नहीं होते थे। फिर वेस्टर्न वर्ल्ड भी चाहती थी कि ये पूरे का पूरा जो है ना रूस बदल जाए, जिस तरह हम चाहते हैं वैसा हो जाए। ये भी एक थोड़ी सी अनफेयर बात थी। खैर वो भी उतने ना बदले। फिर वो ये चाहते थे कि हमारी बाउंड्रीज में Ukraine हो, जॉर्जिया हो, पोलैंड हो, मालदोवा हो, तो इस तरह के जो कंट्रीज़ हैं, वो रूसी ये चाहते थे कि जो उनके आसपास के देश हैं वहाँ अमेरिका ना बैठे। अब अमेरिका ने लिथुआनिया को भी उस उससे पहले ही एस्टोनिया को भी उसमें नाटो में शामिल कर लिया था। अब Ukraine चूँकि बहुत बड़ा मुल्क है उस इलाके में अपने साइज़ में और पॉपुलेशन में, तो उसमें बड़े अरसे से ये एक सर्द जंग वेस्ट की और रूस की चल रही थी। अब क्रीमिया को उन्होंने अलग किया रू, रूसियों ने, उससे पहले जॉर्जिया में एक एक डिवीज़न की। तो फिर भी व्लादिमीर Putin अपने तमाम तर माफिया स्टाइल पॉलिटिक्स के बावजूद एक एक मॉडर्न पॉलिटिशियन के तौर पर चलाते रहे। लेकिन अब व्लादिमीर Putin के लिए मुमकिन नहीं रहा। सो मच सो इंडिया जो रूस का रवायती रवायती दोस्त रहा है। इंडिया के लिए भी मुश्किल हो गई है कि अब वो किस तरह व्लादिमीर Putin को दावतें दें। वो भी अब दावतें नहीं दे रहे कि वो वहाँ जाएं। इंडिया वाले भी नहीं जा रहे, कोई ना कोई फॉरेन मिनिस्टर चला जाता है या कोई छोटे लेवल के लोग जाते हैं। अब प्राइम मिनिस्टर Modi के लिए भी मुमकिन नहीं रहा कि वो इंडिया, वो रूस जाएं। उन्होंने ये एक मौका था, रूस के सदर को इनविटेशन दी थी जी ट्वेंटी के लिए, क्योंकि पूरी दुनिया इकट्ठी हो रही थी जी ट्वेंटी के ममालिक की, तो उन्होंने इनविटेशन दी, लेकिन वो उसमें आना उनके लिए जो डेंजरस था कि कहीं कोई क्रिमिनल, जो इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट वाले लोग ही ना पकड़ लें उसको। तो अब ये व्लादिमीर Putin का फ्यूचर हो गया है, जिसकी वजह से रूसियों का, जो दुनिया का सबसे बड़ा देश है, सबसे बड़े वसाइल हैं, वेल सिविलाइज्ड पीपल हैं, बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, और उनका भी ये फ्यूचर हो गया है।
यानी आप देखिए कि इतना फ़र्क है कि आप रशियन से बात करें तो अभी भी, एक ज़माने में तो इनका hundred percent literacy literacy rate रहा है, अभी भी उनकी इतनी किताबों से मोहब्बत है और इतनी वेल अवेयर बात करते हैं कि बंदा हैरान होता है।
या
चलिए आते हैं, रूसी सदर ने हाल ही में भारतीय वज़ीर आज़म Modi और भारत दोनों की तारीफ़ मेड इन इंडिया के हवाले से की। आप सदर Putin की इस तारीफ़ को कैसे देखते हैं?
देखिए, सदर Putin भारत की प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र Modi की हमेशा कदर करते हैं और कई बार जिक्र कर चुके हैं इससे पहले भी। अभी भी कई किसी इकोनॉमिक सॉर्ट ऑफ फोरम पे उन्होंने बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि मैं मिसाल देता हूँ इंडिया की और प्राइम मिनिस्टर Modi की कि वो मेक इन इंडिया पे ज़ोर देते हैं और ना सिर्फ ज़ोर दे रहे हैं, अमल कर रहे हैं, ये बहुत अच्छा रास्ता है। उन्होंने इस तरह की बात की। तो मैं जब प्रेसिडेंट व्लादिमीर Putin की ये बात सुन रहा था टीवी पे, तो मैं सोचने लगा कि भाई आपको फिर रूस को किस बात की आ, कमी है? रूस भी मेक इन रशिया के रास्ते पे चले, लेकिन सवाल यह कि क्या रूस मेक इन रशिया के रास्ते पे चल सकता है? पहली बात यह कि रूस की इतनी बड़ी पॉपुलेशन नहीं है, रकबा बहुत बड़ा है, हार्डली I think 120 130 million लोगों का देश है, ठीक है। तो भारत तो 140 मिलियन लोगों का देश है, सॉरी चौदह सौ मिलियन लोगों का देश है, ठीक है। तो ये चौदह सौ यानी यानी 140 करोड़ लोगों का देश है। तो रशिया तो हार्डली टेन परसेंट होगा पॉपुलेशन में भारत से। भारत से जो लैंड के साइज में, अगर जो उसके पास सबसे बड़ा साइबेरिया की लैंड है, लेकिन ओवरऑल लैंड के साइज में भारत से कोई तीन चार गुना बड़ा है, शायद इससे भी बड़ा हो। तो भारत को तो अपने लोगों को फीड करने के लिए, उनको डेवलप वर्ल्ड का हिस्सा बनाने के लिए, जो कि प्राइम मिनिस्टर मोदी ने कहा हुआ है कि भारत नाइन ट्वेंटी फोर्टी सेवन तक डेवलप कंट्रीज़ में आना चाहिए, उनका ये ख्वाब है। तो वो तो भारत तो ये कर रहा है, लेकिन यानी इसका मतलब भारत के पास मार्केट मंडी है बहुत बड़ी, पूरी दुनिया पहुंची हुई है हंड्रेड फोर्टी करोड़ लोगों के लिए। तो इधर रूस के पास जितने लोग पहुंचे थे, पूरी दुनिया की मंडियां जो पहुंची थी, मैकडोनल्ड जी छोटी मोटी मैं भी बात कर रहा हूँ, वो सब बंद होके लपेट लपाट के आ गए हैं वहाँ से, ये यूक्रेन पे अटैक के बाद जो रूस ने किया। तो अब व्लादिमीर Putin ख्वाब तो देख रहे हैं और तारीफ तो कर रहे हैं भारत की, मगर इस तारीफ का क्या फ़ायदा? उन्होंने हालात ही साजगार अपने मुल्क में नहीं रखे हुए कि उस रास्ते पे चल सकें जो मेक इन इंडिया का रास्ता प्राइम मिनिस्टर मोदी ने बनाया हुआ, उस रास्ते पे वो चल सकें, क्योंकि उसके लिए ना तो उनके पास रिसोर्सेज हैं, तन्हाई है, शदीद आइसोलेशन है, और ये आइसोलेशन बढ़ती चली जा रही है। देखिए ना, अभी वो चाइना गए हुए थे, बड़ी राज की बातें करके आए, मगर चाइना तो अपने मफाद को देखेगा ना। चाइना अपने मफाद को देखते हुए ख़ुद अमेरिका जा रहा है और वहाँ पे मीटिंग करेगा। चाइना के सदर जी एक बिजनेसमैन लोगों के साथ एक मीटिंग भी कर रहे हैं, जिसमें उनकी मेज़ पे जो लोग बैठेंगे उनमें हर शख्स की फीस फोर्टी थाउजेंड यूएस डॉलर बताई जाती है, यानी उनके साथ मेज़ शेयर करने की। और गालबन जो बाकी जनता होगी वहाँ पे, वो हर एक की भी टिकट जो गालबन बताया जाता है टू थाउजेंड यूएस डॉलर होगी। तो अब चाइना मतलब ठीक है अपने मफाद के लिए या दुनिया को दिखावे के लिए चीन रूस के साथ भी बैठ जाता है, लेकिन चाइना की बड़ी तरजीह तो अपने मामलात सीधे करने की है वेस्टर्न वर्ल्ड के साथ। अब सदर व्लादिमीर Putin वेस्टर्न वर्ल्ड के साथ एक्सट्रीम का बिगाड़ के बैठे हुए हैं, तो इन हालात में सदर Putin तो आइसोलेट है।
सो क्लोज कोऑपरेशन में चलने की ज़रूरत है, एक दूसरे को अकोमोडेट करने की ज़रूरत है, क्योंकि यही हमारा फ्यूचर है इस वक्त। सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है।
बिल्कुल ऐसा ही ऐसा ही है। और देखते हैं कि आगे आने वाली दुनिया में कैसे अब दुनिया के ये वर्ल्ड लीडर्स फैसले करते हैं और क्या इस दुनिया को थोड़ा बेहतर करने की कोशिश करते हैं, जैसा कि हमें दुनिया बेहतर होती नज़र आ रही थी नाइनटीन नाइन्टीज़ से अनटिल सॉर्ट ऑफ 2020 तक। फिर ये कोविड और ये नई किस्म की सर्द जंगें शुरू हो गई, फिर ये रूस का यूक्रेन पे हमला हो गया, तो वो जो थोड़ी सी दुनिया स्टेबल काम होती नज़र आ रही थी, फुली काम और स्टेबल तो नहीं थी, वो जो नज़र आ रही थी कोई पच्चीस तीस सालों से, वो अब चार तीन चार सालों से ना काफ़ी टर्मॉइल में है।
चलिए बात करते हैं, पिछले हफ्ते सऊदी अरब ने इस्लामिक देशों की इजलास को होस्ट किया जिसमें हमास इसराइल जंग बंदी का जायज़ा लिया गया। इस समिट के नताइज को आप किस तरह देखते हैं?
देखिए, सऊदी अरब को और O I C Organization of Islamic Conference के जो कंट्रीज़ हैं 57, 58, उन सब की पब्लिक कंजम्पशन थी। अपने अपने जो मुस्लिम उनकी जनता है उनको ये बताना था कि हम सब कंसर्नड हैं फ़लस्तीन यानी गज़ा में जो कुछ हो रहा है। तो उन्होंने ये किया। अच्छा, वो पसंद तो नहीं करते, सऊदी अरब हो, यूएई हो, बहुत सारे देश, इवन इजिप्ट, जॉर्डन, कोई भी हमास को पसंद नहीं करता। लेकिन हमास की कंडेमनेशन भी कोई नहीं कर रहा, इसलिए कि वो फिर अपनी अपनी देशों की जो जनता है उसके साथ तल्लुक बिगाड़ने की ज़रूरत नहीं है इन रजीम्स को। तो उन्होंने इस इस हवाले से कॉन्फ्रेंस की। फिर वो ये भी मैसेज देना चाहते थे वेस्टर्न वर्ल्ड को भी, इसराइल को भी, कि भाई ये जंग ज़रा ज़रूरत से ज़्यादा आपने बढ़ा दी है, इसको कम करें, तो सीज़ फायर करें। लेकिन इसके बावजूद आ, कोई ऐसा रिज़ल्ट में अगर हम कहें ओ आई सी के इस इजलास के बाद कोई बड़ा ही मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला सामने आ सका हो, वो नहीं आ सका। ठीक है, सऊदी अरब ने भी कंडेम ज़रूर किया इसराइल को, वो भी पब्लिक कंजम्पशन के लिए था। अगर ये हमास ये सब कुछ दहशत गर्दी ना करता तो सऊदी अरब और इसराइल शायद आज बैठे इकट्ठे चाय पी रहे होते, इनके बहुत अच्छे तल्लुकात शुरू हो चुके होते। लेकिन हमास का मकसद ही इस टेररिज्म का यही था कि ये दोनों जो है ना, इस्लाम का जो सबसे बड़ा देश है सऊदी अरब और इसराइल, ये बैठ ना सकें। तो इसलिए हमास ने इस लेवल की बर्बरियत और वहशियानापन का इजहार किया। तो अब वाकई सऊदी अरब के लिए मुश्किल हो गया है कि वो किस तरह इसराइल के साथ बैठे। तो इसराइल की उन्होंने मजम्मत की। इसराइल भी इस बात को समझता है, सऊदीज़ भी इस बात को समझते हैं, अमेरिकन भी समझते हैं, सब अंदर से मेच्योर है। हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और होते हैं, वो सारे का सारा। लेकिन ओ आई सी का इजलास बहरहाल होना इन इन लीडर्स के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट था। एटलीस्ट अपने अपने देशों को कह कह सकने के काबिल तो हुए ना कि भाई हमने मजम्मत की है, बैठे हैं। तो मजम्मत भी बहुत खुल के नहीं की इसराइल की, कुछ ने आधे मुंह से की है, कुछ ने पूरे मुंह के साथ की, लेकिन कोई ऐसा बयान सामने नहीं आया। तो देखिए, ये ओ आई सी के देश करें भी क्या, ये सीज़ फायर करवा भी नहीं सकते, क्योंकि सीज़ फायर के लिए इसराइल और अमेरिका को कन्विंस करना है। अमेरिका हमेशा सीज़ फायर करवाता था, इस बार अमेरिका भी कह रहा है, इवन कनाडा जैसा देश, हमारा देश, वो भी इसराइल को कह रहा है कि हमास का तो आप खात्मा करें, उस, उस उसको तो मुकम्मल,
क्योंकि फैशिज्म बहुत बढ़ गया है।
बढ़ गया। लेकिन ये एक अलग बात है कि वो खात्मा हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। आज सुबह ही मैं एक व्लॉग कर रहा था तो एक भारतीय दोस्त ने बड़ा अच्छा क्वेश्चन और कमेंट भेजा। उन्होंने कहा कि भाई इसराइल की बम्बार्डमेंट तो हो रही है एरिया, और वो हमास के जो लोग हैं वो तो टनल्स में छुपे हुए हैं, तो वो कितने के मरेंगे? तो वो वाकई वो ये बात एक ठीक बात है कि वो ना तो इतने ज़्यादा मरेंगे, और उनमें से जो मरेंगे भी तो आइडियोलॉजी तो नहीं मरेगी। आइडियोलॉजी तो यहाँ टोरंटो में, मिसिसागा में, लंदन में, फ्रांस में धमालें डाल रही है। अच्छा, तो अब ये जो सिचुएशन है, आइडियोलॉजी भी है, लोग भी हैं इस एक्सट्रीमिज्म के, इस बार इस बारबेरिज्म के, मतलब ये जो है। तो अब इस सारी सूरत हाल में अब ज़ाहिर है जो ओ आई सी का इजलास है वो उन उनका असल में ये भी बहुत, जिसे कहते हैं ना इन बिटवीन द लाइन, ये कंसर्न बहुत ज़्यादा है कि भाई ये जो स्पिल ओवर है एक्सट्रीमिस्टों का, ये हमारे देशों में कैसे उसको रोकना है। असल में वो ये उन्होंने बात तो नहीं कही, मगर वो सब इस पे उनकी इंटेलिजेंस एजेंसियां, उनके लॉ एंड ऑर्डर इस पे एक्चुअली फोकस्ड है आजकल,
क्योंकि हम सब कनेक्टेड हैं, कोई भी चीज़ एक दूसरे
हम सब कनेक्टेड हैं और इन देशों में ऑलरेडी ठीक ठाक जहादिज्म है। तो अब यूएई और सऊदी अरेबिया, बहरीन, इवन कतर जो हम जो जिसने पनाह दी हुई है हमास के लीडरों को, वो आज हमारे एक इंडियन दोस्त ने बड़ी अच्छी बात की, उन्होंने कहा कतर ने हमास के दो चार लीडरों को तो पनाह दी हुई है, फ़लस्तीनियों को वो पनाह नहीं देता, क्योंकि कतर भी हम देख चुके हैं रिसेंटली कितनी तरक्की कर गया, कोई भी अफोर्ड नहीं करता, ना कतर, ना बहरीन, ना सऊदी अरब, ना यूएई, ना कुवैत, ना ओमान, कि कोई बम फोड़े जाके कोई कोई एक्सट्रीमिस्ट, वो ऑलरेडी इन पे आंखें लगाए हुए हैं। अभी हम यूएई में थे हफ्ता पहले, तो यूएई की तो किताबों में लिखा हुआ है कि भाई मुस्लिम ब्रदरहुड से ज़्यादा डेंजरस कोई स्पीशीज़ नहीं होती, मैं स्पीशीज़ कह रहा हूँ, कोई कोई एलिमेंट नहीं है, वो तो इतने सख्त अल्फाज यूज़ करते हैं, वो तो इनको ऑलमोस्ट जानवर के करीब रखते हैं। तो ये यूएई की किताबें बताती हैं। तो इस सारी सूरत हाल में मेरा ये ख्याल है कि ये ओआईसी जो का जो इजलास था, इसमें पब्लिक कंजम्पशन के लिए कुछ बातें थी। अब वो सीज़ फायर तो करा नहीं सकते, चूँकि नेतन्याहू कह रहे हैं कि भाई सीज़ फायर की अगर कोई पॉसिबिलिटी है, और ये बात अमेरिका भी इंडोर्स कर रहा है, वो तब है, वो ये कहते हैं कि अगर हमास वाले हॉस्टेज छोड़ दें। अच्छा, हमास वाले कहते हैं हम अगर हॉस्टेज छोड़ दें तो फिर क्या गारंटी होगी कि आप ये वाकई जंग बंदी कर देंगे, हमारे पीछे नहीं भागेंगे। ठीक है, तो हमास वालों को पता है कि हम उन्होंने क्या करतूतें की हुई हैं, और उन करतूतों के बाद मतलब इंटरनेशनल कम्युनिटी उनको बख्शेगी नहीं। तो ये बड़ी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है, नाजुक भी है।
काफ़ी कॉम्प्लेक्स भी है और नाजुक भी है।
और बस ये भी देखने वाली बात यह है कि कितनी मार हमास को पड़ती है, हमास कितने प्रेशर में आते हैं, इसराइल इंटरनेशनल कम्युनिटी के कितने प्रेशर में आता है, तो सीज़ फायर कैसी होती है। इसराइल का सबसे बड़ा प्रेशर तो अमेरिका का होता है। इस बार अमेरिका दबाव नहीं डाल रहा, तो इस बार अमेरिका कह रहा है कि भाई एक बार वंस एंड फॉर एवर इनका ख़ात्मा करें, जिस तरह आइसिस का ऑलमोस्ट ख़ात्मा हो चुका हुआ है, दाइश का। तो इसी तरह भी वो ये चाहते हैं कि हमास का भी ख़ात्मा हो, बट I doubt के ख़ात्मा हो सकेगा।
चलिए अब बढ़ते हैं Pakistan की जानिब।
दीगर मीडिया तो बहुत अरसे से ये बात कह चुका है और अब बीबीसी ने भी इस तरफ इशारे दिए हैं कि पाकिस्तान यूक्रेन को असला फराहम कर रहा है। आप इस मामले पे कैसे तबसरा करेंगे?
देखिए, हाँ, बिलाशुबा बीबीसी की एक बड़ी ही इम्पॉर्टेंट इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट है और उसमें बड़े दलाइल हैं। हम इस रिपोर्ट के पढ़ने से पहले भी आ, सुन रहे थे कि इवन एक स्टेटमेंट भी यूक्रेन के किसी फ़ौजी लीडर का आया था, उसने कहा था कि जो गोले हमें मिल रहे हैं तोपों में लगा के दागने के, ये बड़े काफ़ी नकमे किस्म के हैं, और उन्होंने इशारा दिया था कि ये पाकिस्तान से हमें आ रहे हैं। अच्छा, पाकिस्तान अपने इन तोपों का, मुझे वो भूल गए वो तोपों का क्या ब्रांड है, तोपों के गोलों का क्या ब्रांड है, वो उस सिलसिले में पाकिस्तान काफ़ी मतलब अच्छे गोले बनाता है। मतलब दुनिया में सिर्फ नंबर वन ही जो होता है Ammunation नहीं चल रहा होता, नंबर टू Ammunation भी चल रहा होता है, ज़रा हल्के लेवल का। तो उस हल्के लेवल के Ammunation में वो बड़े रीज़नेबल समझे जाते हैं। तो वो पाकिस्तान भी बनाता है और भी कई मुल्क बनाते हैं। तो इसके ज़िम्न में इन्होंने बीबीसी के रिपोर्टर ने अपनी रिपोर्ट में एक अच्छा, बीबीसी उर्दू डॉट कॉम के रिपोर्टर ने एक अच्छा रेफरेंस दिया। उन्होंने कहा कि जब जनरल बाजवा जब जनरल बाजवा थे लास्ट ईयर के अगस्त में, तो वो इंग्लैंड में थे। तो इंग्लैंड में उन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी कि अब इंग्लैंड और पाकिस्तान के जो रिश्ते हैं वो अपनी ऊंचाइयों को छुएंगे, यानी बड़े ही उम्दा हो जाएंगे, चूँकि वो ज़रा रिश्ते डाउन फॉल चले आ रहे थे। तो उन्होंने जो स्टेटमेंट दी तो सबके कान खड़े हुए कि जनरल बाजवा उस वक्त चीफ आर्मी स्टाफ थे, कि जनरल बाजवा क्यों ऐसी बात कर रहे हैं। और उसके बाद जो एक गालिबन स्वीडिश कंपनी है जो जहाज़ों की मूवमेंट को वॉच करती है, तो उन्होंने देखा कि भाई कुछ जहाज़ जो हैं वो पाकिस्तान की एयरबेस पे वो आए, गालिबन अमेरिकन जहाज़ या किसी भी मगरबी मुल्क के जहाज़, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं, उस रिपोर्ट में लिखा हुआ है, और वो आए और वैसे उसका रिकॉर्ड कोई नहीं है, मगर वो स्वीडिश इदारे के पास रिकॉर्ड है। और फिर उस स्वीडिश इदारे ने कंफर्म भी किया बीबीसी को, बीबीसी के इदारे को, फिर सो मच सो इंग्लैंड ने भी कंफर्म किया कि हाँ जी हमारे, उन्होंने रूटीन में कहा जी आते जाते रहते हैं हमारे जहाज़, और वो माल बरदार जहाज़ थे। और उसमें कयास यही किया जा रहा है, गैस यही किया जा रहा है, गैस इतना गैस है कि वो एक्चुअली फैक्ट के करीब करीब बताया जा रहा है कि उसमें वो पाकिस्तान का असला गया जो यूक्रेन में गया, उसमें से कुछ वहाँ पे इस्तेमाल हुआ और कुछ नकारा भी हुआ। तो अब मैं ये सोचता हूँ कि अब अब बीबीसी के उसी रिपोर्टर ने कहा कि हमने पाकिस्तान की आर्मी से पूछा कि भाई आप हमें बताएं, कंफर्म करें क्या खबर है, आपके यहाँ से असला गया। तो उन्होंने आईएसपीआर जो पाकिस्तान का वो महकमा इंफॉर्मेशन है फ़ौज का, उसको उनकी ईमेल भेज दी। तो एज़ ऑफ now जब मैं और आप बात कर रहे हैं, अभी तक आईएसपीआर ने कुछ कंफर्म नहीं किया। अब वो क्या कंफर्म करते हैं, you and I know Pakistan very well, वहाँ से कोई सच्ची खबर आनी भी है या छुपा के आनी है, नो वन नोज। लेकिन ये बात तय है कि सिर्फ ये बीबीसी ने रिपोर्ट नहीं किया, इससे पहले अमेरिकन मीडिया आउटलेट्स भी इसको रिपोर्ट कर चुके हैं, यूक्रेन और रूस के भी कर चुके हैं। और इसमें कहा जाता है कि रफली पाकिस्तान आर्मी ने कोई रफली एक बिलियन डॉलर के करीब का सामान बेचा है, लेसर मोर व्हाटएवर। तो ठीक है, मतलब देखिए बात यह है कि रूस और यूक्रेन की जंग हो रही है, रूस को भी पता होगा, रूस का भी इंटेलिजेंस इदारा काफ़ी इफ़ेक्टिव है, उनको भी पता होगा ये मूवमेंट हो रही है। अच्छा, तो जाहिर है रूस के पाकिस्तान के साथ आजकल रीज़नेबल ताल्लुकात हैं। उस वक्त जब प्राइम जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जब प्राइम मिनिस्टर थे तो ऐन जंग की रात को वो रूस बैठे हुए थे, जब रूस ने यूक्रेन पे हमला किया था तो ऐन उसी रात बैठे हुए थे। तो उन्होंने उसके बाद रूस की शान में बड़े राग अलापे कि जी हम बड़ा अच्छा काम करेंगे, वेस्ट के ख़िलाफ़ जाएंगे। तो ठीक है, इसमें मैं समझता हूँ कि पूरी दुनिया असला भेजती है, अमेरिकन्स भी भेजते हैं, वेस्टर्नर्स भी भेजते हैं, और बाकी छोटे छोटे मुल्क भी जिस चीज़ की जितनी औकात है, सकत है। और आजकल तो असले की खपत डिमांड है ही, इवन रूस को चाहिए अब तो गोले, रूस गोले बनाने में दुनिया में नंबर वन मुल्क था, मगर उसने इतने गोले चलाए कि उसके गोले ख़त्म हो गए।
फैशिज्म बढ़ रहा है।
जी
आप ये बताइए कि क्या, मैं ये सवाल आपसे आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट करने जा रही हूँ कि फैशिज्म का इतना बढ़ जाना क्या किसी चेंज के तकाजे को नहीं इन इंसाइट करता?
जी जी नहीं नहीं, फैशिज्म नॉर्मली कोई चेंज तो नहीं लाया करते। दुनिया में हमने फैशिज्म देखे हैं, बहुत सारे अदवार देखे हैं, वो सवाए तबाही के कुछ नहीं करते। ठीक है, ये हिटलर की फाशिज्म देख लें, मुसोलिनी की फाशिज्म देख लें, तो ये तो ज़रा बड़े बड़े लेवल की फाशिज्म थी। ये स्टालिन की फाशिज्म देख लें, माओ और कुछ उन लोगों की फाशिज्म थी, तो उससे लोग ही मरे हैं, तबाही हुई है, चेंज कोई नहीं आई। ये आयतुल्लाह खमीनी की फाशिज्म देख लें, तो ये सब तबाहियाँ हुई हैं फाशिज्म से। अब ये जो है थोड़ा सा फाशिज्म से मुख्तलिफ है, ये जंग है, ठीक है, मतलब फाशिज्म जंगों में बदलती है। ये अब जंग यानी जंग बड़े लेवल की चीज़ होती है, फाशिज्म ज़रा उससे छोटे लेवल की चीज़।
वो उससे पहले की।
तो हाँ, तो ये तो ऑलरेडी जंगें चल रही हैं, फाशिज्म तो ख़त्म हो गया ना, अब तो जंगें चल रही हैं। रूस ने हमला किया हुआ है यूक्रेन पे, यूक्रेन के साथ वेस्टर्न वर्ल्ड खड़ी है, इधर हमास ने हमला कर दिया था इसराइल ने, इसराइल ने जवाबन हमला कर दिया, तो जंगें चल रही हैं।
यानी ये फाशिज्म से आगे का खेल अब आ चुका हुआ है। तो इस खेल में अब ये हो रहा है कि मतलब मैं ये कहना चाह रहा था कि अब अगर पाकिस्तान असला बेच भी रहा है यूक्रेन को, इसका इल्म यकीनी तौर पर रूस को भी होगा, तो what a big deal. मतलब फ्रैंकली, मतलब मैं ये बात मुझे तस्लीम करनी पड़ेगी, पूरी दुनिया पूरी दुनिया को असला बेच रही है और ज़ाहिर है असले का इस्तेमाल जंगों में ही होना है। अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन बहरहाल ये एक हार्ड रियलिटी है। तो ज़ाहिर है अगर पाकिस्तान भी असला बेच रहा है, मैं पाकिस्तान को सपोर्ट नहीं कर रहा, इसमें सपोर्ट करने वाली बात नहीं है। मैं एक, एक तजज़िया निगार होने के नाते, एक एनालिस्ट होने के नाते देख रहा हूँ कि भाई अब पाकिस्तान असला बेच रहा, गोले बेच रहा है यूक्रेन को, तो बाकी मुल्क भी तो बेच रहे हैं ना, ठीक है। और पाकिस्तान को तो वैसे ही पैसे चाहिए, बाकियों को भी चाहिए पैसे, खासतौर पर जो छोटे छोटे मुल्क बना रहे हैं, इस तरह के छोटे लेवल का जो असला बना रहे हैं, तो उनकी सुनी गई कि कोई इस तरह की जंग हुई तो उनकी भी प्रोडक्ट की कंजप्शन हुई, वरना तो आजकल तो हाईटेक असला ही जा रहा होता है। तो मैं तो इसको इस एंगल से भी देखता हूँ। अब जाहिर है मैं और आप दुनिया के डायनामिक्स को रोक तो नहीं सकते, चेंज तो नहीं कर सकते, हम तो सिर्फ देख सकते हैं और अपनी ओपिनियन दे सकते हैं।
ऑब्जेक्टिव स्टडी इसके लिए।
जी
चलिए, पाकिस्तान में इंतखाबात अगले बरस आठ फरवरी को होने तय पाए हैं। यूँ लगता है कि इसमें Nawaz Sharif और उनकी पार्टी को इस्टेब्लिशमेंट की हमायत हासिल है। इस तनाज़ुर में पाकिस्तान के सियासी मामलात किधर को जाते नज़र आते हैं?
देखिए, पाकिस्तान में काफ़ी सियासी भूचाल रहे जब से इमरान खान गए थे और जब से उनको no vote of no confidence से निकाला गया, वो तो मानते ही नहीं थे और पता नहीं अब वो जेल में बैठे हुए हैं, वहाँ बैठे मानते हैं या नहीं मानते, काफ़ी ज़िद्दी आदमी हैं, लेकिन बहरहाल उन्होंने काफ़ी सियासी धचके दिए और ज़ाहिर है उनके साथ आर्मी के कुछ ग्रुप थे, उनकी इतनी औकात नहीं थी इमरान खान की कि वो इस तरह के बड़े बड़े एक्शन कर सके। तो उनके पीछे आर्मी के कुछ लोग थे। हमने बाद में नौ मई के बाद हमने देखा कि एक सौ दो सीनियर पाकिस्तान आर्मी के ऑफिसर्स को बरतरफ किया गया। ये कोई छोटी खबर नहीं थी, बहुत बड़ी खबर थी। ये तो सिर्फ खबर की हद तक हमें एक सौ दो बताया गया, हमें नहीं पता एग्जैक्टली कितना मैस था अंदर। बहरहाल उस मैस पे अपेरेंटली काफ़ी हद तक इस वक्त की आर्मी की लीडरशिप ने काबू पा लिया है और काबू पाने के बाद इमरान खान फिर जेल गए, वरना तो वो जेल जा ही नहीं पा रहे थे, जेल गए। पॉपुलैरिटी उनकी बहुत हो गई है, इसलिए कि जैसे इमरान खान है अनफॉर्चुनेटली सैडली वैसे ही पाकिस्तान की अवाम की अक्सरियत है, यानी वही जो होता है ना जज्बातीपन। तो वो खान साहब को भी पता था कि ये ये मेरे जैसे हैं, तो खान साहब बहरहाल उनके साथ, हालांकि इमरान खान पौने चार साल प्राइम मिनिस्टर रहे, टके का कोई काम नहीं कर सके और इंतहाई नालायक प्राइम मिनिस्टर रहे, लेकिन अब वो अपनी प्राइम मिनिस्टरशिप के आखिरी दिनों में अनपॉपुलर भी हो चुके थे, मगर जिस अंदाज़ के साथ गए, जिस अंदाज़ के साथ फिर उन्होंने जलसे किए, तकरीरें की, अमेरिका के ख़िलाफ़ कार्ड खेला, सारे कार्ड खेले, तो वो बहरहाल ना इमरान खान काफ़ी पॉपुलर हो गए।
अब बहरहाल कहा जाता है जी कि इमरान खान की जो अब पॉपुलैरिटी है वो बस सोशल मीडिया पे ज़्यादा है, ज़मीन पे कम है। इमरान खान के हामियों का कहना है वो ज़मीन पे भी बहुत ज़्यादा है, ज़रा इलेक्शन करा के देख लें। तो वो इलेक्शन बहरहाल पाकिस्तान में आठ फरवरी को होने जा रहे हैं। अब जो वहाँ के डायनामिक्स बताते हैं पॉलिटिक्स के, वो ये है कि Nawaz Sharif साहब भी कुछ चार पाँच साल से, ग़ालिबन पाँच साल से बाहर ही बैठे हुए हैं। वो भी शायद पाकिस्तान ना जाते अगर उनको कोई ग्रीन सिग्नल ना होता। वो भी बड़ी मुश्किलों के बाद बड़े आ, आ, मतलब इंडिकेशन देख देख के पाकिस्तान गए हैं, वो पहुंच गए हैं। अब वहाँ पे निगरान हुकूमत चल रही है, इकोनॉमिक क्राइसिस भी चल रहे हैं, अब कुछ हल भी हो रहे हैं। मैं आज ही देख रहा था एक ख़बर कहीं पे कि आईएमएफ ने भी आज कोई पाकिस्तान को रिलीफ देने की बात की है, इससे पहले भी कोई रिलीफ देना शुरू हुए। तो इसका मतलब यह है कि वेस्टर्न वर्ल्ड थोड़ा थोड़ा पाकिस्तान को सांस लेने के लिए कोई ऑक्सीजन दे रही है। अच्छा, चाइनीज़ जो हैं वो अपने अंदाज में चल रहे हैं, उन्होंने भी कुछ ऑक्सीजन दी, कुछ नाराज़ भी हुए। उसमें मुझे ये लगता है कि मैं थोड़ी सी चाइनीज़ सिचुएशन भी लाता हूँ। लोग अक्सर ये कहते हैं कि पाकिस्तान चाइना का पपेट देश है, ऐसी बात नहीं है। पाकिस्तान की आर्मी को पता है कि अगर हम चाइना के टोटल पपेट हो गए तो हमें वेस्टर्न वर्ल्ड कभी भी गोद में नहीं लेगी। आजकल गोद से उतारा हुआ है वेस्टर्न वर्ल्ड ने पाकिस्तान को, लेकिन थोड़ा थोड़ा फिर कुछ देना शुरू कर दिया है। तो उनको पता है एक नंबर एक। नंबर दो, पाकिस्तान आर्मी की टॉप ब्रास ये जानती है कि भाई चाइना के चुंगल में आने से बहुत ही बुरी तरह मारे जाएंगे, क्योंकि उन्होंने श्रीलंका श्रीलंका का हाल देखा, मालदीव का देखा, अफ्रीका के कंट्रीज का देखा। तो पाकिस्तान आर्मी की टॉप ब्रास समझती है कि फिर हमारी जो दस्तरस है वो कम हो जाएगी, चाइना की ज़्यादा हो जाएगी। तो वो चाइना से जितने मफादात हैं वो ले लेते हैं और जितने नहीं होते वो नहीं लेते। इसकी मिसाल ये भी है कि चाइना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट नुक्ता है, चाइना और पाकिस्तान के तल्लुकात अपेरेंटली ठीक हैं, मतलब कोई बहुत आइडियल नहीं है, लेकिन पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के तल्लुकात बहुत ख़राब हैं और अफ़गानिस्तान के और चाइना के तल्लुकात बहुत अच्छे हो रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि चाइना डिपेंड ही नहीं कर रहा पाकिस्तान पे। पहले लोगों का ख्याल था कि वो पाकिस्तान के ज़रिए अफ़गानिस्तान के साथ अच्छे तल्लुकात करेगा, चाइना ने परवाह ही नहीं की। बल्कि गालिबन एक दो दिन में ये खबर भी आई है कि चाइना ने कोई अपना डिप्लोमेटिक रिप्रेजेंटेटिव अफ़गानिस्तान में खड़ा कर दिया है, जो कि मेरा ख्याल है दुनिया का पहला देश है जिन्होंने एक तरह से तस्लीम कर लिया इंडायरेक्टली तालिबान की हुकूमत को, वरना तो कोई आज तक इवन पाकिस्तान ने तस्लीम नहीं किया हुआ। अब तो पाकिस्तान के काफ़ी बुरे तल्लुकात हैं इस वक्त तालिबान के साथ। तो इस सारी सूरत हाल में अब पाकिस्तान आर्मी ने अपना कंट्रोल कुछ कर लिया और इमरान खान और उसके गिरोह ने आर्मी के ख़िलाफ़ वो कैंपेन की, सोशल मीडिया पर भी, कन्वेंशनल मीडिया पर भी और गली सड़क मोहल्ले पर भी कि आर्मी को नाकों चने चबा दिए। इमरान खान ने इसलिए उनके ख़िलाफ़ किया कि इमरान खान के साथ पाकिस्तान आर्मी के कुछ लोग मिले हुए थे। अभी भी इमरान खान की पाकिस्तान आर्मी के अंदर जो हमें इतलात आ रही हैं, हमदर्दियाँ हैं, लेकिन ये जो लीडरशिप है और जो टॉप ब्रास है, उन्होंने ये तय कर लिया कि ये प्रोजेक्ट इमरान खान हमने अब इसको ख़त्म करना है। तो पाकिस्तान की सियासत पे ये इस वक्त जो आर्मी का फैसला है वो बहुत असरअंदाज हो रहा है। तो इमरान खान धीरे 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 वाइप आउट हो रहे हैं। आप हर रोज़ अखबार उठा लीजिए, नौ मई के बाद तो जिसे कहते हैं थोक के हिसाब से वो वो आड़त लगी थी इमरान खान की जमात को छोड़ने वालों की। आज तक लोग कोई एम एन ए वहाँ से छोड़ रहा है, कोई एम एन ए वहाँ से छोड़ रहा है, टीवी पे लोगों को सीधा कर रहे हैं। वो मैंने इमरान रियाज को देखा, दाढ़ी रखी हुई है, जो सबसे बड़ा इनका होता था इमरान खान का एक तरह से, I am sorry to use this word, लेकिन let me use this phrase, भोंकू एक तरह से, वो भी अब दाढ़ी रख के बैठा हुआ हंस रहा होता है, माशाअल्लाह सुभान अल्लाह, हिम्मत ही नहीं किसी की। शेख रशीद को देखा आ, मैंने पिछले दिनों उनका एक इंटरव्यू देखा, तो वो यूँ लगता था कि शेख रशीद कोई वो जिस उनके बारे में कहते थे पाकिस्तान में मजाक में कहते थे शीदा टल्ली है, वो लगता था कि वो बेचारा अब टलियाँ ही बजाएगा। वो तो हाथ बांध के जैसे आर्मी के सामने खड़ा था कि भाई मुझे तो बस मैं तो जनाब आपका गुलाम। तो आर्मी ने, मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ, पाकिस्तान की सियासत पे पूरा अपना कब्जा जमा लिया एज यूजल। और इमरान खान जो आपे से बाहर हुआ था, तो आर्मी ने उसको ये मैसेज दिया है कि भाई तुम हमारी वजह से ही आए थे, अब हम तुम्हें ही, तुम्हारे ही जिन को बोतल में डालेंगे। वो ये कर रहे हैं। फिर उसके बाद ये इम्कान था कि शायद जरदारी का बेटा जो बिलावल भुट्टो है उसका चांस नज़र आ रहा था कोई, जब वो निगरान हुकूमत थी उस वक्त वो था फॉरेन मिनिस्टर था। अब तो आज जरदारी ने भी कह दिया कि भाई हम अब किसी और सियासी पार्टी को ये इजाज़त नहीं देंगे कि वो इमरान खान की तरह हम पे कब्ज़ा कर ले, यानी उन वो अब इशारा कर रहा है Nawaz Sharif की जमात की तरफ। तो अपेरेंटली जो आपने सवाल किया, अपेरेंटली यही है कि पाकिस्तान की सियासत में जो आठ फरवरी को इलेक्शन होने जा रहे हैं, जो गालिबन हो जाएंगे, इसलिए तब तक और कंट्रोल हो जाएगा आर्मी का और Nawaz Sharif की मुस्लिम लीग की हुकूमत बन जाएगी। क्योंकि जिस तरह एम क्यू एम के साथ इनका अलायंस करा दिया गया, जिस तरह बाप जो बलूचिस्तान की पार्टी उनके साथ अलायंस करा दी, ये वो इंडिकेशंस हैं कि अभी से उन्होंने बलूचिस्तान में Nawaz Sharif के लिए राह हमवार कर दी है, कराची के लिए राह हमवार कर दी है, पंजाब में वैसे ही उनका कुछ ना कुछ है पलड़ा, अगर फुल नहीं तो वो भी हमवार हो जाएगी, पख्तूनिस्तान में भी हमवार हो रही है। तो लगता ये है कि अगली हुकूमत मुस्लिम लीग नवाज की फिर होगी
और सियासी ठहराव भी जो है वो कुछ मंज़र के ऊपर आ जाएगा, चलिए, शुक्रिया आज के इन ताज़ा बताज़ा तबसरों का बहुत बहुत शुक्रिया।
हाँ, देखने को मिलेगा हमें।
आज का बिला तकल्लुफ़ शो tahirgora मेरे साथ देखने का बहुत शुक्रिया। आप हमारे TAG TV के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे इसी चैनल पर मौजूद डोनेट के बटन को दबाकर आप पैट्रियन, PayPal या क्रेडिट कार्ड के ज़रिए डोनेट कर सकते हैं। Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.